नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका UNNATI astro and education consultancy के YouTube Channel पर बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज मैं आपके सामने एक नया कंसेप्ट लेकर आ रहा हूँ और ये कंसेप्ट Numerology प्रेडिक्शंस के ऊपर बेस्ड है। मैं अभी तक अपने YouTube Channel पर 22 वीडियो के करीब डाल चुका हूँ। कुछ वो वीडियो लोगों को पसंद आए हैं। मैं Astrology में अभी नया हूँ, लेकिन मैं उस चीज़ के बावजूद Numerology जिससे मैंने पहले Astrology सीखी थी, पूरे एक साल तक कोई वीडियो नहीं डाला। क्यों नहीं डाला? क्योंकि मैं चाहता था कि जो मैंने सबसे पहले चीज़ सीखी है उसमें एक ऐसी वीडियो बनाऊं जब भी कि वो वीडियो अगर उस टॉपिक पर ना बनी हो। तो ये मेरा उन सब गुरुओं के लिए डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ट्रिब्यूट है। अगर मैंने कुछ मेहनत की है तो भगवान इसका फल उन सभी को दे या इसका रिजल्ट उन सबको दे कि जिनसे मैंने सीखी है, किताब से सीखी है, वीडियो के थ्रू देखी है, सीखी है, ऑनलाइन सीखी है, डिस्कस करके सीखी है, तो उन सबको इसमें मौका दे अपना योगदान देने का। हो सकता है कि यह टॉपिक बिल्कुल ही लोगों को अलग लगे, क्योंकि ये कोई शुरुआती टॉपिक नहीं है। ये एक बहुत मिडिल लेवल की प्रिडिक्शन बेस्ड जो मैं एक टेक्निक कह लो, एक मेथड कह लो, वो निकालने की कोशिश कर रहा हूँ। हो सकता है कि कुछ लोगों की कुंडली पे वो लग, सॉरी, ये Numerology बेस्ड पे जब हम कैलकुलेशन करते हैं लगे, कुछ पे पार्शियल लगे या कुछ पे बिल्कुल भी ना लगे। तो दोस्तों यहाँ पर एक ईमेल आईडी दिया हुआ है, उस पे अपना चार्ट पे एनालिसिस करने के बाद डाटा के साथ जरूर लगाइएगा। और अगर आप नहीं मेल कर सकते हैं तो अपना जो कैलकुलेशन करेंगे चार्ट के ऊपर, इस व्हाट्सएप नंबर पर उसको सर्कुलेट कर सकते हैं या उस पर सेंड कर सकते हैं। तो अगर आप लोग जब सब उससे कॉमन प्लेटफॉर्म पे आ जाएँगे हम लोग, तो इस टॉपिक पे और आगे कैसे बढ़ सकते हैं उसका एक ग्रुप बनाएँगे और उस ग्रुप में बनाने के बाद कैसे और लोगों को उसको बारे में बता सकते हैं, एक रिफाइंड टेक्निक निकलने के बाद फिर हम उसको ही ओपन करेंगे। तो आज आप ये कह सकते हैं कि ये एक शुरुआती टॉपिक है जिसके ऊपर कैसे कैलकुलेशन करनी है। हो सकता है कि मैंने जब ये आपको दे रहा हूं तो कुछ चार्ट पे लगाया हो, लगाने में कुछ गलती भी हो गई हो, लेकिन जब बहुत सारे अलग-अलग लोग इस टॉपिक के ऊपर अपनी कैलकुलेशन लगाएँगे तो मुझे इतना यकीन है कि वो कुछ ना कुछ ये चीज की शुरुआत जरूर करेगा। तो ये एक ट्रिब्यूट है उन सभी के लिए जो Numerology में काम पहले मुझसे कर रहे हैं कि वो अपनी इस पे फीडबैक जरूर दें, चाहे अपने स्टूडेंट्स के थ्रू दिलवाएँ या अपनी किसी ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू दिलवाएँ, ताकि हम लोग सब आने वाले समय में और प्रोग्रेस कर सकें।
तो कोई मैं ये नहीं कहूँगा कि ये इंडियन बेस्ड कैलकुलेशन करनी है या किसी फॉरेन कंट्री बेस्ड या दूसरे कंट्री की लोकेशन करनी है, जो आपको Numerology में सुटेबल लगता है, डायरेक्शन नहीं कंसिडर कर रहे, डिफरेंट टाइप्स ऑफ एलिमेंट्स कह लीजिए या डिफरेंट टाइप्स ऑफ कोई भी कैलकुलेशन नहीं करना है, एक सिंपल नंबर सिस्टम का लेके आपको जो लगता है वो अपनी फीडबैक जरूर दीजिएगा। आइए दोस्तों इसके मेन मुद्दे पर चलते हैं, क्योंकि हमें ये मालूम है ग्रह तो हम इंडियन Astrology में नो ही करते हैं। वो हमारे ऋषियों ने भी जितनी कैलकुलेशन दी है उनमें से भी नौ ग्रह की ही बेस पे दी है, उनमें से भी सात को ग्रह मान लेते हैं, दो को छाया ग्रह मान लेते हैं। इस पे डिबेट चलती है और चलती ही रहेगी। और अभी तो कुछ जो और टेक्निक आ रही हैं और जैसा अभी कैलकुलेशन चल रहा है तो लोग तो प्लूटो और उन बाकी सब तीन प्लैनेट्स को भी लेते हैं तो बारह ही बना के कैलकुलेशन कर रहे हैं, क्योंकि वो तीनों ही खतरनाक तरीके से कैलकुलेशन में ऐड ऑन करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, चाहे बेस्ट वे में करें चाहे नेगेटिव में करें। तो इसलिए ये तो बारह के हिसाब से भी देने वाले प्रिडिक्शन हैं, नौ के हिसाब से देने वाले भी हैं, सात के हिसाब से भी देने वाले हैं, और जो कैलकुलेशन Numerology में कह लीजिए या Astrology में विश्वास नहीं करने वाले भी हैं, जो फ्री विल को ही ज़्यादा मानते हैं या डेस्टिनी को ज़्यादा मानते हैं, वो डिबेट चलती रहेगी। मैं डिबेट का मुद्दा नहीं लेके आ रहा हूँ, मैं तो सिर्फ आपसे एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि मैंने इसको एक साल तक सीखा, इस एक साल के एनालाइज करने के बाद एक मेथड चाहे वो छोटा सा ही है वो शुरुआत के लेके लेके आया हूं और आपसे उम्मीद करता हूं कि आप उसको जरूर एक बार कमेंट करने से पहले अपने ऊपर अपनी खुद की Marriage Anniversary की कंडीशन क्या है कि आपके कम से कम शादी को पांच साल हो गए हों। जिनकी अभी तक पांच साल नहीं हुए हैं वो इस मेथड को मत लगाएं प्लीज। क्यों कह रहा हूं? क्योंकि यहां पर पांच नंबर मिडल में है, वो हम ओवरऑल स्टेबिलिटी को इंडिकेट करते हैं, रिप्रेजेंटेशन लेते हैं। पांच साल तक क्या जिंदगी में चल रहा है बहुत लोग कम ही समझ पाते हैं शादी में क्या हो रहा है। तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए आप इसको छठे साल से ही कीजिएगा। मैं एग्जाम्पल में जरूर बताऊंगा फर्स्ट ईयर का भी, सेकंड ईयर का भी, लेकिन जो फीडबैक दें वही दें जिनकी शादी को छह साल हो गए हैं। क्यों ऐसा कह रहा हूं, आप टोटल गिनिए, नौ और चार तेरह, तेरह और दो पंद्रह, पंद्रह का और एक करेंगे तो फिर छह। ऊपर से जाइए, नीचे से आइए, साइड से आइए, छह ही है।
आप इस छह को लक्ष्मी यंत्र कह लीजिए, छह को आपकी शुक्र कह लीजिए, शुक्र से पैसा भी है, शुक्र से पत्नी भी है, शुक्र से ओवरऑल हैप्पीनेस भी है, सब कुछ शुक्र के हाथ में है। तो इसलिए जब जो छह का आंकड़ा छू लेगा उसे को ही तो पता चलेगा। तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं, जिनके पांच साल कंप्लीट हो गए हैं और छठे रनिंग में हैं, वो ही इसको समझ पाएंगे अच्छे से। अब दूसरी स्लाइड पे चलते हैं दोस्तों। इसमें जो करेक्टरिस्टिक लिखी हुई है प्लैनेट्स के हिसाब से, तो जैसा मैंने पीछे उसमें पिक्चर में दिया है, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी, जो उसको आप नंबर सिस्टम से देखें तो एक नंबर सन को दिया है और नाइन नंबर मार्स को दिया हुआ है। हर प्लेनेट की एनर्जी है। अगर हम वैदिक Astrology के साथ से काम करें तो गुरुओं ने यही सिखाया है, हर एनर्जी एक समय पर आकर एक टाइप का रिजल्ट देती है, दूसरे समय पे आके दूसरा देती है। तो प्लेनेट एक है, अच्छा रिजल्ट भी देता है, एवरेज भी देता है और थोड़ा बुरा भी देता है। तो उस चीज में हम नहीं जाएंगे, हम यही देखेंगे कि इसमें जो ये लिखे हुए हैं मीनिंग्स, ये ऑलरेडी मैंने भी कहीं किताब से, वेबसाइट से जो कलेक्शन ही किया है, इसमें मेरा कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है। मेरा कंट्रीब्यूशन इसमें सिर्फ एक मेथड को अपनाने में है। मैं सिर्फ यहाँ पर एक चीज कहूंगा कि जो लोअर केस में जो वर्ड लिखे हुए हैं और हायर केस में जो अपर केस में जो वर्ड लिखे हुए हैं, उनका मीनिंग कहीं ना कहीं चेंज होता है मेरी कैलकुलेशन के हिसाब से। आप भी उस पर देखिएगा। जहां मैंने अगर कैपिटल में लिखा है उसका एक मीनिंग है, जहां उसको लोअर में लिखा है उसका भी एक मीनिंग है। जब आपकी छह साल शादी का चल रहा होगा तो आपको अपने आप ही पता चल जाएगा किस टाइम पे वो लोअर केस के रिजल्ट दे रहा है और किस टाइम पे वो अपर केस के दे रहा है। इतना ही मतलब है। तो एक जर्नल वे में अगर हम देखा जाए तो एक एक वर्ड पकड़ लेते हैं। सन से हम कैरियर देखते हैं, मून से हम रिलेशनशिप या मदर ले लीजिए, थ्री से हम अपनी फैमिली फाउंडेशन ले लीजिए, फोर्थ से आप फाइनेंसेस ले लीजिए, क्योंकि आज पैसा ही सब कुछ है, ऐसा ही सब कुछ है आज की डेट में। बहुत कम लोग हैं जो ये जानते हैं पैसा बहुत कुछ है बट सब कुछ नहीं है। पांच नंबर ओवरऑल स्टेबिलिटी है, चाहे वो इमोशनल स्टेबिलिटी है चाहे मेंटल स्टेबिलिटी है। जो जहां खुश है वो स्टेबिलिटी को इंडिकेट करेगा। छह नंबर जो है वो ब्लेसिंग्स हैं। वो अब ब्लेसिंग्स आपकी फैमिली में कहाँ से आएंगी, वो शुक्र से आएंगी या आपकी बीवी से आएंगी, वो आप डिसाइड कीजिए, आपकी कम्युनिटी से आएंगी, कहाँ से आप किस एंगल से देख रहे हैं, या आपके वो दोस्त हैं जो आपके काम आएंगे।
सेवन से बेसिकली बॉडी से ही आप लें, सेवन एक बॉडी ही मैं लेता हूँ, वो बॉडी को कैसे यूज़ करना है तो बॉडी से ही आगे हमारी जनरेशन चलती है, तो मैंने इसको चिल्ड्रन के फॉर्म में लिया है। अभी फ़िलहाल मैं चिल्ड्रन के फॉर्म में लिया। एट्थ को अगर हम ज़्यादा फिलोसफिकल ना हो और बड़े ना करें तो एक हम एजुकेशन को ले लीजिए, या एजुकेशन में डिबेट है, पढ़ा लिखा भी हो, डिग्री हो, नॉलेज ना हो तो उसका भी कोई फ़ायदा नहीं है। और अगर बगैर कुछ पढ़े उसको बहुत कुछ नॉलेज है तो आप एक लेमैन की लैंग्वेज में उसकी समझदारी या नॉलेज भी ले लीजिए। जो आपने एक वर्ड बना है, और आजकल हर चीज़ तो फेम ही चाहती है। अगर मैं भी ये वीडियो बना रहा हूँ, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं कोई ना कोई इसमें पैरामीटर 19-20 के फ़र्क के हिसाब से वो फेम को ही छूता मिलेगा। तो मैं भी झूठ नहीं बोल रहा हूँ, तो इसको आप फेम ही पकड़ लीजिए या रेपुटेशन पकड़ लीजिए। अब आते हैं बगैर कैसे डिस्कस किए आप कौन सी ग्रिड ले रहे हैं, नॉर्थ इंडियन ग्रिड ले रहे हैं, साउथ इंडियन ग्रिड ले रहे हैं, या कोई और फॉरेन कंट्री की ग्रिड ले रहे हैं। मेन तो नंबर सिस्टम से है। हमें एक डेट ऑफ बर्थ मिली, उसमें कॉम्बिनेशंस हैं। 2000 से पहले जिनका जन्म हुआ उसके कुछ रोल अलग हैं, 2000 के बाद जिनका जन्म हुआ कुछ अलग हैं। इस पे अभी Numerology एक्सपर्ट्स के कुछ बुक्स के थ्रू या कुछ लिटरेचर के थ्रू अलग अलग मत हैं, सॉफ्टवेयर में भी अलग अलग मत हैं, तो आप उसमें मत जाइए। आप क्योंकि ये अगर हम ले रहे हैं, मैरिज को ले रहे हैं, तो जो 2000 के बाद वाले आएंगे तो उसका एक एड ऑन वीडियो जब ये एनालिसिस हो जाएगा बाद में डालेंगे। तो हम एक बांध के चलते हैं, ये प्रैक्टिकल रूल जो लगाना है वो जो जे जिनका जन्म 2000 से पहले हुआ है उन्हीं के लिए अच्छा है, क्योंकि 2000 से लगाएंगे तो 21 साल की उम्र आ रही है, 21 साल की उम्र तो अभी आएगी तो उसको 5 साल शादी को कैसे हो जाएंगे। तो इसलिए कम से कम ये अगर रूल लगेगा भी तो जिनकी शादी 1995 से पहले हो गई है वही इस पर ट्राई करें, बाकी ट्राई ना करें। दूसरी बात कि भाई हमें डेट ऑफ बर्थ से एक इंडिविजुअल नंबर्स मिलते हैं, एक फाइनल नंबर भी मिलता है जिसको हम डेस्टिनी नंबर कहते हैं या लाइफ पाथ कहते हैं। वो कैसे निकालना है उस पर नहीं जाएंगे। सिंपल सारी डेट मंथ 4 डिजिट का ईयर्स को ऐड कीजिए, वो एक नंबर टोटल निकाल लीजिए, वही मेरे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जिस दिन आप पैदा हुए दो डेट्स में है जी, एक से लेके इकतीस के बीच में, अगर टू एक नंबर का है तो कोई दिक्कत नहीं है, दो नंबर के हैं तो जिस दिन डेट हुए उसको सम कर लीजिए। एक डेट वो चाहिए मुझे और एक डेट वो चाहिए ओवरऑल।
और एक आपकी मैरिड डेट का, जो जिस दिन मैरिज हुई है वो डेट चाहिए, उसको भी ऐसे ही करना है। एक सिंगल डिजिट में है तो सिंगल ले लेंगे, डबल है तो उसको ऐड करके राउंड ऑफ करके एक नंबर पे ले आएंगे और एक उस फुल डेट का भी नंबर आ जाएगा। बस। <clears throat> जैसे इस एग्जाम्पल में हमने लिया डेट ऑफ मैरिज आठ पाँच उन्नीस सौ अट्ठानवे, आठ मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को शादी हुई जातक की, तो सात मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे तक हमने एक साल लिया। आठ आठ से नहीं लिया, उसका मेरा लॉजिक यही है, पहला दिन को जीरो ले लिया और तीन सौ पैंसठ को सात दिन ले लिया, जीरो से तीन सौ पैंसठ करेंगे तो इंजीनियरिंग या जो न्यू जो मैथमेटिक्स वाले स्टूडेंट हैं, हम जीरो को भी अगर एक नंबर माने, सिग्निफिकेंस से पहले लगाने से ना हो तो आ ही गया जब बंदा जीवन में एग्जिस्टेंस में आ गया और उसने उस घड़ी से लेके चौबीस घंटे होने पे हम एक दिन जानते हैं, लेकिन हमने तो उस जिस दिन उसको स्टार्ट हुआ, जिस दिन वो बंदे बंधन में बंध गए, दुनिया में आ गए, हमने उसकी काउंटिंग शुरू कर दी, सेकंडों से ही उसकी काउंटिंग शुरू कर दी। तो उस चीज को मैंने एक साल लिया है। इसी तरीके से अगर यहाँ पर ही आप देखेंगे इसमें लिखा भी है, सिमिलरली इसमें अगर सेकंड ईयर का अगर मैं काउंट करना है तो आठ पाँच उन्नीस सौ निन्यानवे से सात पाँच दो हजार तक होगा। अगर मैंने फिर ये तेईसवें साल का जो नंबर लिया है, तेईसवें नंबर का आठ पाँच दो हजार बीस से सात पाँच दो हजार इक्कीस लिया है। फिर दोबारा दोस्तों मैं आपके पास पहली स्लाइड में आ रहा हूँ, एक मकसद है वापिस आने का और बताने का कि मैंने तेईस साल पे इस चार्ट को अप्लाई किया, तेईसवीं मैरिज पे किया, तेईस का टोटल पाँच आता है। Astrology में कह लीजिए, Numerology में कह लीजिए, पांच का बहुत बड़ा सिग्निफिकेंस है, स्टेबिलिटी है, कुछ तो डायरेक्शन रही होगी जो ये नंबर इतना प्रोमिनेंटली इस कैलकुलेशन में आया है, जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। अगर आपको पसंद ना आए तो इसको एक रैंडम वेग आइडिया भी कह के छोड़ दीजिएगा। अब मैं आ रहा हूं कैलकुलेशन पे। लड़का लड़की के दोनों की डेट ऑफ बर्थ ऊपर शेयर की हुई है। नंबर जो मैंने निकाला है, लड़के का सत्रह तारीख है तो सत्रह का अगर राउंड ऑफ किया दो में है तो आठ आ गया। शादी की आठ तारीख है तो आठ ही रहा, आठ अच्छे चौदह हो गया, चौदह आठ और आठ सोलह हो गया, सोलह का करके सात आ गया। तो सात नंबर मेरे लिए इंपॉर्टेंट हो गया जब मैंने मैरिज डेट को फिक्स किया। इसमें ओवरऑल एक डेट भी निकाली है। ओवरऑल डेट निकालने में क्या है कि जब बंदे की डेट ऑफ बर्थ का ओवरऑल जैसे थर्टी टू था, थर्टी टू का फाइव आ गया तो फाइव नंबर ले लिया। डेट ऑफ मैरिज का ओवरऑल जो आया फोर्टी, उसका फोर किया तो वो फोर प्लस फाइव नाइन हो गया। लड़के के लिए मैरिज डेट का जो नंबर है वो सात आया और ओवरऑल डेट वो नौ आया। क्योंकि लड़की की डेट ऑफ बर्थ अलग है तो उसका भी नंबर अलग होगा। उसकी डेट में छः तारीख है तो छः हुआ। मैरिज के लिए तो डेट आठ ही है तो आठ अच्छे चौदह हुआ, चौदह का फिर पाँच हो गया।
ठीक है जी। इसी के बाद ओवरऑल डेट में, क्योंकि डेट में उनका थर्टी है, थर्टी का थ्री आया, फिर मैरिज की जो डेट है वो ओवरऑल चार आया तो सात। नंबर यहाँ पर ही चाहे सात और नौ है लड़का लड़की के में, और लड़की के जो नंबर में है वो नंबर पाँच और सात हैं। जैसा कि मैंने गुरुओं से देखा और उनके लेक्चरों को सुना तो यह पाया एक स्टेबल शादी के लिए किसी भी Numerology का जो यूज करते हैं वो कहते हैं लड़के या लड़की की डेट ऑफ बर्थ में अगर पाँच और छह नंबर आ जाए तो शादी को स्टेबिलिटी देने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। बड़े से बड़े सेलिब्रिटी के एग्जाम्पल आपको YouTube पर मिल जाएंगे, उनमें से एक अजय देवगन और काजोल का भी नाम है। मैं इसलिए ले रहा हूं कि आप देख सकते हैं YouTube पर, मैंने वीडियो नहीं बनाया, किसी ने डाला हुआ है। अगर कोई इसमें मैं नाम लेके किसी सेलिब्रिटी का गलत कर रहा हूं तो आप मुझे माफ़ कीजिएगा। इवन शाहरुख खान और गौरी का भी एग्जाम्पल लेंगे तो आपको ये एग्जाम्पल मिल जाएगा। और इतनी लंबी शादी चलने के पीछे कोई तो पाँच और छः का भी योगदान होगा। तो आइए, जबकि अगर आप देखें इस दोनों की में नंबर में अगर आप सिस्टम में करेंगे, मैं क्यों वहां बोल रहा हूं, यहां पर आपको कुंडली में पांच नंबर मैरिज में मिल रहा है, आठ पांच, डेट ऑफ बर्थ में नहीं है। और इन सेलिब्रिटीज का जो नाम लिया है मैंने, उनकी डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से कहा है, मेरे को उनकी date of birth, date of marriage नहीं मालूम है। जब मुझे डेट ऑफ बर्थ मैरिज मालूम ही नहीं है तो मैं नंबर का क्या करूंगा। तो सेलिब्रिटी के तो वैसे भी बहुत सारी चीजें होती हैं, तो किसी ने एनालिसिस किया हुआ था एग्जाम्पल में लगा के, मैंने वहां से देखा तो वहां से ही देख के बता रहा हूं। अगर गलत हो तो माफ कीजिएगा, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैरिज इतनी अच्छी चली है तो नंबर पांच और छः हंड्रेड परसेंट। तो इसमें भी एक ऑर्डिनरी बंदों की है ये एनालिसिस, उसमें भी पांच आ गया, लड़के के में ओवरऑल में भी आ गया, लड़की में मेज में आ गया और उसकी में भी आ गया छः, लड़की में पांच और छः दोनों आ गया। तो ऑब्वियसली इतना तो मैं कह सकता हूं कि भाई इस, इस शादी को चलाने में, इस शादी को स्टेबिलिटी देने में लड़की का रोल लड़के से बहुत ही प्रोमिनेंट है। आइए अब जैसा मैंने कहा, इस चार्ट को, इस कैलकुलेशन को लगाना तो आपने छठे साल है, लेकिन क्योंकि प्रॉमिस किया कि कैसे कैलकुलेशन स्टार्ट करनी है, तो मैंने फर्स्ट और सेकंड ईयर का अलग, फर्स्ट ईयर का लड़के के पे रिजल्ट लिखा है, सेकंड पे लड़की का लिखा है।
आपने किताब पढ़ी होगी, मुझे नहीं पता, मैंने डिटेल में नहीं पढ़ी, उसमें बहुतों को देखा जब, क्योंकि मैं काफ़ी पुराने स्टाइल का बंदा हूँ, और एक जब हम इंजीनियरिंग करते थे या जब बुक स्टॉल्स पे देखते थे, रेलवे स्टेशन पे जाते थे, किताब बहुत बिकती थी, mens are from Mars, womens are from Venus. तो उसमें भी वीनस का छः नंबर और मार्स का नौ नंबर। तो करेक्टरिस्टिक में जाएँगे, शादी से लड़के को क्या चाहिए, लड़की को क्या चाहिए। अगर आप किताब पढ़ी है तो पढ़ लीजिएगा, मैं कोई इसकी किताब की मार्केटिंग नहीं कर रहा कि रिव्यू करना है तो रिव्यू कर लीजिए, आपको किसी से बोरो करके पढ़नी पढ़ लीजिए, तो आप वो किताब पढ़ोगे वो रूल भी इसमें फिट होते हुए दिखाई देंगे। एक से नौ नंबर में जब आएँगे। अब अगर एक नंबर आप चार्ट में जाएँगे, जो सेकंड स्लाइड में दिया हुआ है, ये वाला, इसी से मैंने एज इट इज कॉपी किया है। पहले साल लड़के को क्या रिजल्ट मिलना चाहिए? शादी तो तभी होगी जब उसका कैरियर हो गया होगा, चलो इसको छोड़ देते हैं, कुछ उसके गोल होंगे शादी से लेके, या जब शादी होगी तो उसका कम्युनिकेशन किसी ना किसी एक्स्ट्रा बंदे के साथ बढ़ेगा। एक इतना ही कहना चाहता हूँ। नौ नंबर है, शादी होगी, कहेगा मेरी अच्छी जगह होगी, रेपुटेशन बढ़ेगी, कुछ शादी से फेम की भी उम्मीद होगी या उसकी कुछ एम्बिशन होगी। जब लड़के की शादी होती है, वैल्यू का मतलब पराक्रम भी बढ़ता है, तो आप इसको ऐसे भी देख सकते हैं। अब देखना यह है कि आप कैसे लगाएँगे। नंबर आपको मैं इतनी गारंटी के साथ कह रहा हूं मिल जाएँगे। तो मैंने रिजल्ट जो कंबाइन किए, इसमें सात नंबर का है लड़के का, जैसे सात नंबर है, वन से मल्टीप्लाई किया तो इसमें सात नंबर किसका है? लर्न थ्रू सेक्रीफाइस। या शादी कैसे की, बच्चे पैदा होंगे, हो सकता है उसका ये भी, या उसका दिल उसके दिमाग पे हावी हो जाए, उसकी एक्सपेक्टेशंस दिल वाली हावी हो जाए दिमाग की बजाय। तो ये देखना है कि आप खुद अपनी चार्ट पे लगाएँगे तो आपको तो अपने बारे में पता ही है, तो आप उससे पता चल जाएँगे। तो रिजल्ट क्या है, तो मैंने वही कट एंड पेस्ट करके वहाँ से कर दिया, एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैं सबसे उम्मीद कर रहा हूँ कि वही इस पे जज करेंगे। लेकिन ये रिजल्ट इस जातक को मिले शादी के, इसने ऑब्जर्व किए, डॉक्यूमेंटेड किए, रिकॉल किए। सिमिलरली लड़की का जब फर्स्ट ईयर इसलिए नहीं लिया कि चलो एक एग्जाम्पल हो जाएगा, लड़की की शादी जब फर्स्ट ईयर में आती है तो दूसरे घर में एडजस्ट होने में, एनवायरनमेंट होने में बहुत सारा सेक्रीफाइस करती है, एक साल में एडजस्ट भी हो जाती है। तो इससे आप ये भी कह सकते हैं कि उसकी थिंकिंग बदल जाती है, मोर और लेस स्टार्ट करती है कंफर्टेबल फील करना उस एनवायरनमेंट में। तो इसलिए उसने कहा कि भाई चलो लड़की का सेकेंड ईयर देख लेते हैं। तो आठ पाँच उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर सात पाँच दो हज़ार तक सेकेंड ईयर कर लिया तो इसमें रिज़ल्ट सेकंड ईयर से मल्टीप्लाई करे तो नंबर वही एक और पाँच आए। एक नंबर लर्न थ्रू सेक्रीफाइस लिखा है तो हो सकता है ये मैंने गलत लिख दिया हो कि कट एंड पेस्ट किया है तो एक नंबर तो बेसिकली जो है हमारा तो यहाँ पर आप देखेंगे कम्युनिकेशंस का ही है, या उसके कुछ विल पावर का है, गोल का है तो ये तो यहाँ पर जो कट एंड पेस्ट के चक्कर में थोड़ा सा वर्ड गलत हो गया तो इसको आप ये कर लीजिएगा, लेकिन जो पाँच नंबर है वो इमोशनल और मेंटल बैलेंस को ही रिप्रेजेंट करता है। तो आप इसमें से ये रिज़ल्ट मैच किया इस जातिका के साथ। अब आते हैं कि जब इन्होंने अपनी twenty third marriage anniversary celebrate की, उससे पहले बहुत अप एंड डाउन में होंगे। डॉक्यूमेंटेशन तो वो भी है, मैं उसको रिकॉल भी कर सकते हैं। मेन ये आपके साथ शेयर करने का ये तो नहीं है कि भी किसी की कुंडली खोल दें और उसको पूरा ले आए। तो एक कैलकुलेशन का नियम लगाया, उसमें ट्वेंटी थर्ड है, पाँच आया, पाँच स्टेबिलिटी को इंडिकेट है तो गुड टाइम पीरियड है किसी भी मैरिज एनालिसिस को देने के लिए। तेईस साल कम नहीं होते, और स्टेबिलिटी रही कि नहीं रही, फेल हुई, पास हुई, वो भी पता चल जाएगा। तो वही चीज़ में किया तो पाँच नंबर से सिंपली उस नंबर को जो ऊपर निकाले थे मल्टीप्लाई के रेपुटेशन तो एक और नौ के बीच में ही होना है। सिर्फ़ फ़र्क ये आएगा कब वो लोअर केस के रिज़ल्ट दे रहा है और कब वो अपर केस के दे रहा है। सिमिलरली यही एग्जाम्पल लड़की के में लगा है। तो ड्यूरिंग ट्वेंटी थर्ड तो रिज़ल्ट आने चाहिए थे आठ पाँच दो हज़ार बीस से सात पाँच दो हज़ार इक्कीस के दोनों में। लड़के के रिज़ल्ट आने चाहिए थे वो आठ और नौ नंबर के आने चाहिए थे। तो मैं इतना बता सकता हूँ आठ नंबर के हिसाब से Astrology जो सीखते हैं, आठ नंबर नॉलेज, एजुकेशन, मेडिटेशन, बंदे ने भयंकर तरीके से रिज़ल्ट में एफर्ट्स डाले और सीखा। और इसको सीख के नॉलेज लेके एक बेस बनाया एस्पिरेशन के लिए, रेपुटेशन के लिए, टोटली डिफरेंट प्रोफेशन से डिफरेंट करने के लिए, तो ये नौ नंबर के हो गए। पराक्रम भी बढ़ गया, नॉलेज भी ली, कैलकुलेशन का टाइम थोड़ा ऊपर नीचे चलता है किसी को आजकल हमें, क्योंकि हम Numerology में तो नंबर ही लेते हैं, डेट सबको पता है, तो टाइमिंग की कुंडली तो बनानी नहीं है, लेकिन फिर भी डेविएशन कहीं ना कहीं हमें लेने चाहिए और मानने चाहिए। तो आप ये कह सकते हैं किसी को रिजल्ट अगर मैंने ये तेईसवां साल आठ पाँच से कहा तो हो सकता है ये दो एक महीने पहले कोई भी प्लेनेट है वो दो से तीन महीने depending upon the strength of the planet, depending upon the strength of the planet. छोटा प्लेनेट है उसकी स्ट्रेंथ थोड़ी कमजोर है तो उसके नंबर ऑफ डेज कम हो जाएँगे, लेकिन बड़ा प्लेनेट है वो रिजल्ट हैवी है तो हैवी करीब कोई भी चीज़ कहीं बैठती है या कहीं पे भी रिजल्ट देती है तो वो थोड़ा सा पहले से या थोड़ा बाद से देना शुरू करती है, इतना मार्जिन जरूर रखिएगा। डेट का मतलब नहीं है कि उसी दिन से हो जाए, बस यही कैलकुलेशन मेरा कहना है।
सिमिलरली अगर ये रिज़ल्ट मैं लड़के के बिहाफ पे कर रहा हूँ तो ये भी देखना ज़रूरी था कि भी लड़की को क्या हुए, रिज़ल्ट मिले, लड़की को सात और आठ के मिले। तो लड़की को जो रिज़ल्ट मिले वो अपने बच्चे से संबंधित थे। बच्चे से संबंधित थे तो उसकी एजुकेशन हो सकती है बच्चे से संबंधित, उसकी आप कह सकते हो कि उसकी किसी दूसरी जगह पे शिफ्टिंग हो सकती है, या जो उसके परिवार में कुछ ऐसे, क्योंकि सात नंबर को हम बॉडी कहते हैं, तो उसके परिवार में कुछ ऐसी घटनाएँ घटी होंगी जिससे उससे दुख हुआ होगा। दुख मतलब फैमिली की ओवरऑल डेवलपमेंट, ये नहीं कि उसे कोई चोट लग गई होगी या कुछ भी हो गया वो, लेकिन सेवन नंबर है, कभी भी हम दुख होते हैं तो वो हमारे शरीर पर असर तो डालते ही हैं, तो वो बॉडी के लिए हो गया। लेकिन अगर आठ नंबर आया तो आठ नंबर में क्या हुआ कि आठ नंबर का इसमें मैंने वो कैपिटल वाला नहीं लिखा हुआ, इसमें वो लोअर केस वाला लिखा हुआ है। तो यहाँ पे जबकि ये सात नंबर में कैपिटल वाला लिखा हुआ है और आठ नंबर में लोअर केस वाला लिखा हुआ है, जबकि ऊपर वाले में दोनों ही अपर अपर केस वाले लिखे थे। तो यही चीज आपने एनालाइज करनी है कि किस लूप में एक से नौ जब आपकी शादी के हुए आपको पहले लोअर केस वाले रिजल्ट मिल रहे हैं या अपर केस वाले मिल रहे हैं। सेकंड लूप में क्या उसके टोटली रिवर्सल यानी अपोजिट रिजल्ट मिल रहे हैं। पहले में अगर आपको लोअर केस में मिले हैं तो दूसरे साइकिल में आपको अपर केस के मिलेंगी। क्या आप इतने खुशकिस्मत इंसान हैं कि दोनों ही बार आपको बेस्ट रिजल्ट मिले? तो यही चीज जानने के लिए एक अपील फॉर्म में सभी Astrology करने वाले, Numerology बेस्ड Astrology करने वाले बंदों के लिए टॉपिक मैं एक ओपन छोड़ रहा हूं। आपको कंफर्म कर सकता हूं कि ये चार्ट के ऊपर कैलकुलेशंस मैंने खुद लगाई हैं, डेट नहीं डिस्क्लोज करते हैं। अगर आपको ये आइडिया पसंद है आप व्हाट्सएप पे कर सकते हैं या इस ईमेल आईडी पे कर सकते हैं। एक ट्रिब्यूट फॉर्म में, एक नई चीज फॉर्म में, हो सकता है मैं फेल हो जाऊं, कोई दावा नहीं कर रहा हूं, क्योंकि इतने लोग, बड़े-बड़े लोग बैठे हुए हैं Numerology पे, इतनी अपनी एनर्जी लगाते हैं, कहीं बैठे हैं और कहीं से भी आपको कहीं के बारे में बता सकते हैं। वो भी कोई वीडियो दे के उनसे एक क्वेश्चन को जरूर पूछेगा कि एक बंदा जो नया है, उसने बहुत कम काम किया है, कहेंगे कि उसने बहुत जल्दबाजी कर दी है, तो आप फिर भी जो आप अपनी फीडबैक कहें, मैं एक स्टेबिलिटी का नंबर पकड़कर, एक इंडिकेशन पकड़कर, एक टॉपिक को थ्रू कर रहा हूं, अपने YouTube Channel के थ्रू कर रहा हूं। इस वीडियो को मेरे तीन और प्लेटफॉर्म है, फेसबुक पे भी मेरा लिंक है, लिंक्डइन पे भी है, कू को मैं आजकल, क्योंकि हमारा जिस तरह से चल रहा है देश का बढ़ावा देने के लिए, मैं पर्सनली कू पे भी लोगों से अपील करूंगा इस वर्ड के थ्रू उसको प्लेटफॉर्म को यूज करें, अपने देश की हमेशा अच्छाई करें। बुराई हर जगह है, बुराई अगर आप देखोगे तो बुराई को ही अट्रैक्ट करोगे, वो बुराई फिर बुरा ही रिजल्ट देगी।
अगर आप अच्छाई को अट्रैक्ट करोगे, वो आपको अच्छा रिज़ल्ट देगी, अच्छा रिज़ल्ट आपको भी मिलेगा, आपके आसपास भी पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी। तो इस वीडियो के थ्रू जो लास्ट मैसेज मैं देना चाहता हूँ, आजकल जो देश में चल रहा है, हम एक भयंकर बीमारी से लड़ रहे हैं, उससे भी हमें स्टेबल होना है। देश में इकोनॉमिक हिली हुई है, उससे भी स्टेबल होना है। आप अपने दिमाग को लगाइए, आपके माँ बाप ने आपको बहुत अच्छी शिक्षा दी है, आप किसी से बायस मत होइए, अपना दिमाग लगाइए, अपनी नॉलेज लगाइए, अपने पेरेंट्स से डिस्कस कीजिए, जो आपको अच्छी चीजें लगे वो डिस्कस कीजिए, जो बुरी लगे उन्हें फिल्टर आउट कर दीजिए। इसी के साथ भारत माता की जय कहते हुए आपसे एक बार फिर रिक्वेस्ट करते हुए कि आप इस पे जरूर अपना फीडबैक दीजिएगा मेरे ईमेल आईडी पे और मेरे व्हाट्सएप पे, सो कि हम अपने देश के लिए आने वाले समय में और एक अच्छा काम कर सके। धन्यवाद।